दोस्तों 11 साल पहले जिस रोहित शर्मा ने अपने दूसरे मुंबईकर suryakumar yadav के लिए एक बड़ी भविष्यवाणी करी थी, आज वो बात यकीनन सच होती हुई दिख रही है। हालाँकि तब रोहित को भी इस बात का अंदाजा नहीं रहा होगा कि जिस स्काई के लिए वो ये ट्वीट कर रहे हैं, एक दशक के बाद वही suryakumar yadav Rohit Sharma से भी आगे निकल जाएँगे। मायानगरी मुंबई में जन्मे भारत दो बड़े क्रिकेटर सुपरस्टार के लिए हालाँकि हालात एक दूसरे से काफी जुदा रहा, जहाँ रोहित को शुरुआती दिनों में ही भविष्य का स्टार मानते हुए बीसीसीआई ने मौका दिया था, वहीं दूसरी तरफ suryakumar yadav को अपने नाम बनाने में सालों लगे। लेकिन हालिया समय में सूर्या सभी के चहेते बन चुके हैं और रोहित शर्मा अपने पुराने दिनों को वापस से लाने की खोज में भटक रहे हैं। तो आइए इस वीडियो में आंकड़ों से समझते हैं कैसे बीते एक सालों में जहाँ suryakumar yadav ने मारी है लंबी छलांग, तो वहीं अपने सबसे बुरे समय में गुजर रहे हैं भारतीय कप्तान। एक ही शहर से निकलकर इंडियन टीम के लोग रोहित शर्मा और suryakumar yadav ने काफी नाम कमाया है। हालाँकि एज और अनुभव के लिहाज से रोहित सूर्या से काफी आगे हैं। काफी कम उम्र में ही रोहित ने टीम इंडिया के लिए डेब्यू कर लिया था। शुरुआती दिनों में ही टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2007 और 2010 में रोहित ने अपने अंदर छुपी प्रतिभा की पहचान कराई थी, पर शोहरत और नाम बनाने में रोहित को काफी लंबा समय लगा। कप्तान धोनी के भरोसे ने रोहित को एक बेहतर प्लेयर भी बनाया और जब से चैंपियंस ट्रॉफी में रोहित ने ओपनर की ओपनिंग करी, वहीं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर रोहित शर्मा एक बड़े खिलाड़ी के रूप में उभरे। यहां से हिटमैन ने पीछे मुड़कर कभी नहीं देखा। आईपीएल में मुंबई को 5 टाइटल दिलाए, तो वहीं वनडे क्रिकेट में अपने बल्ले से 3 दोहरे शतक और टी ट्वेंटी में 4 शतक ठोककर रोहित ने पूरी दुनिया को अपने आगे झुका दिया था। 2019 के वर्ल्ड कप में 5 शतक लगाकर रोहित शर्मा ने अपने करियर में और भी उड़ान भरी। लेकिन जब रोहित अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक के बाद एक सफलता हासिल कर रहे थे, डोमेस्टिक सर्किट में मुंबई का ही suryakumar yadav अपनी बारी का इंतजार कर रहा था। बल्लों से रनों की बाढ़ लाने के बावजूद टीम में उनकी जगह नहीं बन रही थी। जब खुद रोहित शर्मा ने ही सूर्या को भरोसा दिलाते हुए कहा था कि उनका टाइम भी एक न एक दिन जरूर आएगा। वैसे तो 2011 में ही रोहित शर्मा ने suryakumaryadav की तारीफ में ट्वीट करते हुए एक भविष्यवाणी करी थी कि आने वाले दिनों में suryakumar yadav नाम का एक फ्यूचर स्टार भारत को मिलने वाला है और आज हिटमैन की वो भविष्यवाणी सच हो चुकी है। बेशक suryakumar yadav को मौके के लिए लंबा इंतजार करना पड़ गया, लेकिन जब मौका मिला तो इस पर स्काई ने एक छोटे से करियर में ही पूरी दुनिया को अपना मुरीद बना लिया। सिर्फ 2 साल के अंतर्राष्ट्रीय करियर में suryakumar yadav ने रिकॉर्ड्स की झड़ी लगा दी। टी ट्वेंटी क्रिकेट में दुनिया का नंबर 1 बल्लेबाज बनकर दिखाया और तो और साल 2022 में रोहित शर्मा से भी आंकड़ों के लिहाज से काफी आगे निकल गए, जहां suryakumar yadav ने 2022 में 10 वनडे मैचों में 27 की औसत से 216 रन किए और इस दौरान एक बार 50 का आंकड़ा पार किया, तो वहीं टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में तो सूर्या ने बड़े बड़ों को पीछे छोड़ दिया है। आपको बता दें, इस साल खेले गए 30 टी ट्वेंटी मुकाबलों में स्काई ने सैंतालीस दशमलव नौ पांच की जबरदस्त औसत और 188 की गजब के स्ट्राइक रेट के साथ एक हज़ार एक सौ इक्यावन रन बनाए हैं। वहीं इस दौरान सूर्या ने नौ अर्धशतक और दो शतक भी जड़े हैं। खास बात यह है कि दोनों ही शतक सूर्या ने इसी साल लगाए हैं, जहां पहला शतक इंग्लैंड के खिलाफ उन्हीं के घर में आया था तो दूसरा न्यूजीलैंड के स्काई ने ठोका था। वहीं दूसरी तरफ अनुभव और उम्र में सूर्या से काफी बड़े रोहित शर्मा के लिए 2022 किसी बुरे सपने से कम नहीं रहा है। इस साल बतौर कप्तान रोहित आईपीएल में मुंबई को क्वालिफाई नहीं करवा सके। एशिया कप और वर्ल्ड कप में भी टीम इंडिया ने रोहित की कप्तानी में हार देखी, तो वहीं बतौर बल्लेबाज तो रोहित काफी पीछे रह गए हैं। आपको बता दें कि इस साल खेले गए छह वनडे मैचों में रोहित शर्मा ने 134 की मामूली एवरेज से मात्र एक सौ इकहत्तर रन बनाए हैं, जबकि इस दौरान एक भी शतक रोहित के बल्ले से देखने को नहीं मिला। इसके विपरीत टी ट्वेंटी में तो रोहित का रिकॉर्ड और भी खराब है। इस साल खेले गए उनतीस टी ट्वेंटी मैचों में रोहित शर्मा ने केवल 24 की एवरेज से छह सौ छप्पन रन बनाए हैं और उनका स्ट्राइक रेट भी केवल एक सौ चौंतीस का रहा है, जो कि बतौर ओपनर रोहित शर्मा के स्टैंडर्ड से काफी साधारण है। यही नहीं, लगातार खराब प्रदर्शन के चलते रोहित शर्मा को टी ट्वेंटी में कप्तानी से भी हाथ धोना पड़ सकता है और उनकी जगह पर भी सवाल खड़ा हो सकता है। और दूसरी तरफ सूर्यकुमार यादव नाम का तूफान देश विदेश में जाकर अपने बल्ले से तहलका मचा रहा है और इस फॉर्मेट में अब टीम इंडिया का सबसे बड़ा बल्लेबाज बनने की राह पर चल निकला है। वैसे दोस्तों, आपके हिसाब से रोहित शर्मा और सूर्यकुमार यादव में से कौन बेहतर टी ट्वेंटी बल्लेबाज है? हमें अपने जवाब नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसे शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।